वेलकम तो ओल सीवीएसी एजुकेशन इन हिंदी आज की इस वीडियो में हम क्लास 11 का फिजिकल एजुकेशन का एक पेपर देखने वाले हैं और यह आपका पेपर जो है रहने वाला है फाइनल एक्जाम के लिए जो आपका होने वाला है वहां से देख आपिएगे उसका प्छीका देख लिए कजिकल एजकिशन की बारे में के बात करने बारे में आज कैसा आएगा किस तरह का आएगा पेपर जो आएगा वह आपका सत्तर नंबर का रहता है यहां गलती से टाइप हो गया ठीक है फिजिकल एजुकेशन और जोग्राफिक की पेपर सत्तर नंबर के आते हैं तीन घंटे के आपके पेपर होने वाले जैसे कि सबको पता है और यह सामाने निर्देश की तरफ आते लिते हम यहां पे क्या क्या कहा गया है वो हम देख लेते हैं सामाने निर्देश कहा अब आपको इंपॉर्टेंट वी पढ़ना क्युक्कि मैंने इस पेपर के जो सारी चीजिए बताए गई है लाखका की प्रिपर के अंदर जा वह बोला के होंगे और यह बहु विकल्पी होंगे mcq जो type questions होते वो वाले यहां पर आपको देखने को मिलेंगे आगे बुला गया है section जो भी होगा जिसे खंडखा कहेंगे यह आपका 19 से लेकर 24 तक होगा और यह दो-दो number वाले questions होगे इसका answer आपको 60 से 90 सब्दों से अधिक नहीं देना है आगे बात करें हम point 4 की तो यहां पर जो section C होगा आपका 25 से लेकर 30 तक होगा ठीक है इसमें question और यह 3-3 नमबर वाले सभी questions होगे इनका answer जो है आपको 100 सब्दों से अधिक सब्दों से अधिक नहीं देने है और हाँ यहां पर एक चीज़े आपको ध्यान देनी है जैसे आप देखेंगे एक से लेकर 18 तक जो question है इसमें तो बोला गया सभी question अनिवार रहे है नीचे की तरफ आएंगे आप यहां जो section B रहेगा आपका 19 से लेकर जो 24 तक question है इसमें 6 question है 6 में से आपको कोई 5 करने है यहीं पर लिखा हुआ है कोई भी 5 प्रश्न प्रियास करे ठीक है तो यह आपको यहीं मिलेगा देखने को अंदर नहीं मिलेगा इसलिए मैं आपको कह दे रहा हूं कि आपको यह सई से समझना है फिर इसके बास section C पर आएंगे आप वहां तो यहीं है आपके तीनती नंबर के यहां पर भी छे कोशन होंगे ठीक है तीनती नंबर वाले छे कोशन होंगे जिसमें से आपको पांच करने हैं आगे आएंगे हम section D यानि खंड घा की तरफ 31 से लेकर 33 तक यह question होंगे चार number वाले होंगे और यह case study वाले questions होंगे ठीक है चीतर से related आप से question पूछ ले जाएंगे इनमें आंतरिक विकल्प उपलब है यह आपका हो गया और 6th point है बोला गया जो section आपका last रहता है इसके अंदर 34 से लेकर जो 37 तक question होंगे यह पांच-पांच नंबर वाले होंगे और यह दिर्ग उधरिये प्रशन है इनके उत्तर आपको 200 से 300 सब्दों से अधिक नहीं देने है और इसमें से आपको कोई 3 प्रियास करने है यानि आप 34, ठीक है 35, 36 और 37 यह आपके total 4 question होंगे इन में से कोई आपको कितने करने है 3 तो यह आपको देख लेना यहीं पे paper के अंदर नहीं लिखे मिलेंगी इसलिए मैं आपको पहले ही बोल दे रहा हूँ English medium की तरफ आए जो English medium का रहने वाला है मैं बता देता हूँ, Hindi medium में बता ही दिया है all questions are compulsory section B, section B आपका 19 से लेकर 24 तक रहेगा 2 marks each question रहेंगे very short questions, very short answer type questions होंगी should not exceed 60 से 90 words attempt any 5 ऐसी आपका 25 से लेकर 30 तक यह section C रहेगा आपका, यह 3 नमबर वाले होंगे इसमें से आपको जो है कोई 5 देने attempt any 5, answer आपको देना है सो से लेड़ सो सब्दों में, ठीक है आगे आए पाच्वे पॉइंट की तरफ तो section D आपका रहने वाला है यह रहेगा आपका 31 से 33 की तरफ carrying 4 marks each रहेगा and our case studies question होंगे there is internal choice available section E, आपका रहेगा question number 34 से 37 तक carrying 5 marks each and our short answer type and should not exceed ठीक है 200 to 300 words attempt any 3 short नहीं यह long answer type question होंगे long वाले है यह बड़े वाले तो यह कुछ इस तरह से English में भी रहता है तो यह तो आपकी रही कि जो सामानी निर्देश दिया रहता है paper का हो यह चीजे मेरे को समझाना बहुत जरूरी होता है क्योंकि paper का pattern जब तक आपको नहीं पता चलेगा आपकी तयारी अच्छे से नहीं हो पाएगी तो यह आपको पहले पता होना चाहिए अब आते हम section A की तरह इसके अंदर जैसे कि आपको पता है कि 18 जो question होंगे वो mcq वाले होंगे ठीक है तो ncq type questions होंगे 18 तो वो हम देख लेते हैं जो 18 होने वाले ncq सबसे पहला जो question रहेगा वो आपका चीतर से related रहेगा आपको यहां पर चीतर दे दिया जाएगा और इसमें पूछा गया दिये गए चितर में किये गए जो व्याम है उस क्रिया का नाम बतारा आपको कौन सा व्याम किया जा रहा है ठीक है तो आपके सामने यह option है और यह आप देखेंगे गती के परकारों में से एक यह है जिसके इंदर क्या है हाथ नीचे फिर उपर ठीक है यानि हाथ जो है सीधा रहता है इसके कई सारे परकार है जिसमें से एक है राइट अंसर जो आ जागा आपका वैसे यहां पर यह चीतर में लिखा नहीं होगा यहां पर मैंने लिखा रहने दिया है बाकी राइट अंसर जो है आपका का हो जागा अप्शन राइट अंसर यह आपको पता होना चीए कितने परकार है औ इंग्सराइज परफॉर्म इंदा गीवन फिगर तो एब्डक्शन जो है राइट अंसर जैसे कि मैंने आपको बताया ओप्शन ए आ जाएगा आगे आते हैं दूसरे कोश्चन की तरफ दूसरा जो कोश्चन पूछा गया है योग सूतर की रचना किसने करी आपके सामने ओप जो है आपके सामने यह जैसे कि ओप्शन है मैंने आपको बता दिया है वैसे हिंदी में इसका राइट अंसर की योग सूतर के जो है कौन है कंपोश्च करने वाले तो राइट अंसर हो जाएगा महारसी पतंजली ओप्शन सी आगे हम आते हैं कोश्चन नमबर थी की तरफ योग के अंग कितने होते है। अपने पढ़ा होगा अस्टांक ठीक है है? अस्ट योग तो लास्ट वाला जो रहता है उससे हम याद रखते है तो यह आपका राइट अंसर हो जागा 8, जो उफशन खा है राइट अंसर निकल कर आ जाएगा योग के जो है 8 अंग है आगे ह हम आते हैं कोशन नमबर फोर की तरफ शिक्रां में जो है सब्सक्राइब शाख कर दíchएओंगी इसके अंदर जो मीनिंग है सिर्फ शारीर का क्या दर्साथ है को बताना है व्याम दर्सा रहा है सिर्फ सरीर दर्सार है परशस्ट्रा towel रहा है यह य। में समाहित, मस्तिस्क, आत्मा और ओर्गन ठीक है यह चीज़े तो राइट अंसर जो है option आपका घावाला हो जाएगा सरीर वह इसमें समाहित इट्स जो है content, brand, soul, organs, etc तो यह option D आपका right निकल कर आ जाएगा आगे हम आते हैं next question की तरफ question नमबर आपका पांचवा है पहले खेलो इंडिया सीथ कालिन खेल कहां आयोजीत हुए थे आपको बता नहीं कि सबसे पहले जो खेलो इंडिया जो खेल था जिसके अंदर सीथ कालि यह कहां आयोजीत हुए थे आपके सामने option है लेह और गुलमर्ग में स्रीनगर में सिमला में ठीक है चमोली एव ओली में तो यह आपके option दे रखे हुए सीथ कालिन खेल वो होते हैं जो ठंड में खेले जाते खेले ठीक है तो यह आपके सामने option दी हुए राइट अंसर आपका कहा हो जाएगा लेह और गुलमर्ग में जो है सबसे पहला खेलो इंडिया जो कारेक्राम हुआ था वो सीथ कालिन खेल जो है वो लेह एव option A इसका right हो जाएगा आगे हम आते हैं यहाँ पर है आपका अंतराष्टी ओलम्पिक संग यानि यहाँ पर हम देखें इंटरनेशनल ओलम्पिक कमेटी की स्थापना कभ हुई थी आपके सामने option दिये हुए है और यह याद रखना है आपको इससे related 5 नंबर में भी question पूछ यहाँ उसन द्लबर में इस्टि कर निकल कर आजाएगा वह खावाला निकल कर आजाएगा कि इस इसका तो हम देखें वेन वाज दा इंटरनेशनल ओलम्पिक एसोसीएशन ठीक है इसको एसोसीएशन भी बोल देते और कमेटी भी बोल देते एस्टेबलिश्ट कब हुआ था तो आपके सामने ऑप्सन दिये हुए और मैंने राइट अंसर आपको बता दिया है है उनके देवता है जियूस ठीक है मतलब इस्राइल आपका सबसे अच्छा एक्जामपल है भारत को बहुत अच्छा मित्र भी है तो आपको पता होगा वहां यहूदी लोग रहते वह क्या है जियूस की जो है पूजा करते उनका जो होता है तो उनके सम्मान में जो है यह आय सब्सक्राइब करते हैं तो आपको पता होगा यहां पर लिखा रहता है कि यह दिव्यांगों के लिए प्सक्राइब के लिए तो किसका जींचा के लिए अच्छा मतलब थो नयूर्मल बयक्ति है उनकी तरह नहीं से हमिन के लिए चाहर However disability ठीक है तो यह हो जागा disability राइट एंसर आपका जो है option डी वाला जो है निकल कर आ जाएगा आगे हम आते कोश्च नमबर 9 पर कोश्च नमबर 9 है कौन सा विकार है यानि कौन सा इन में से जो है विकार मतलब एक तरह से आप problem समस्या रुकावट यह सारी विकार के जो है अर्थ होते हैं तो कारे करने में रुकावट ठीक है मांसिक बिमारी हानिक कारकों का बढ़ना यहां एक सारी रिक एच हमता है तो विकार मतलब क्या हो जागा कारे में रुकावट option जो का है वो निकल कर आ जागा राइट एंसर य यह हो जाएगा इंग्लिस मीडिया में विच इस डा डिस ऑडर आ जो है आपके सामने option दिये हुए मैंने आपको बता दिया यह आपका जो है कारे मोग option जो ए है वो राइट अंसर निकल कर आ जाएगा यह आपके अभी तक नो कोशन हो गए mcq के अब दस्वे कोशन पर आत यहां पर सूची 1 करके और सूची 2 करके दिये हुए इस्थिर सक्ति क्या होगी आपके सामने यह दिये हुए आपको चुंदा है इस्थिर सक्ति का मतलब क्या है तो इस्थिर अवस्था में प्रतिरोध के विरूद मास पेस्यों की कारे करने की योगिता क्या है इस्थिर सक सक्ति तीसरा हो जाएगा विसफोड सक्ति कौन सी होगी बिजा अधिकतम सक्ति या उच गति से प्रतीरोध पर नियंत्रण करना थकान की अवस्था में जो है यह तो इसका राइट अंसर निकल कर यह वाला आ आजाएगा एक जो है अंसर में आपको बता देता हूं राइट अंचर आूवाला जाएगा पहलें का ऺद्ध यह ँवाला हो अंसर में आपको बता देता हूं व्ट्ज अम अर्ड़ कर लेना विडिम लिष्त आपका 1 और 2 दे रख़ा हुआ यहां पर दे रखा जैसे मैंने आपको बताए कि सबसर पहला यह हो जाएगा आपका एबिलिटी ओफ जो है पहले और यहां पे यहां पर एक आजएगा तीसरे का यह हो जाएगा और जुथे का यह रहाँ आपको मैंच कर लेना है मैंने हुंदी में आपको बताई दिया यहां पर यह तैसे हम को क्वेशन नंबर आपका 11 है दूसरे का लक्षन है आपके सामने option दिये हुए तेज सांस चलना चाती में घुटन होना और भी आपके option है लैटिक आइसीड बनना या उपरोब की सभी तो आपके सामने option है राइट अंसर आपका डी निकल कर आ जाएगा यह नि घाव वाला जो है राइट अंसर सही है इसी को इंग्लिश मिंडे में देखे option तंत्र का क्या कार्रे होता है आपको बताना है आपके सामने option दिये हुए रक्त चाप को नियमित करना या ठीक है ओ और सियो का जो है एक्सचेंज करना या और सीजन और सियो टू या निकल कर आ जाएगा तो यह है आपका कोशन नंबर बारवा इसी को अगर हम इंग्लिश मीडिया में देखे कोशन नंबर बारवा है आपका वट इस दा फंक्शन ऑप दा रैस क्रियेटरी सिस्टम जो है आपके सामने option दिये हुए मैंने राइट अंसर आपको हिंदी में बताई दिया option जो डी है body movement and control जो है राइट अंसर निकल कर आ जो रचना है उसका क्या आर्थ है विज्ञान का तो आपके सामने option दिये हुए भोत्की के नियमों का प्रयोक कर मानविय गतियों का अध्यान तिक है गति का अध्यान करना या सरीर के सभी सल्थानों के कारे तथा उन पर उनके परस पर संबन्द जो है उनका अध्यान करना या मानव सरीर के सभी अंगों की बनावट आकार स्वरूप इस्तिती तथा भार का अध्यान तो राइट अंसर जो निकल कर आजागा आपका option द्वा निकल कर आजागा इसका राइट अंसर मानव सरीर की रचना विज्ञान का क्या आर्थ है ये पूछा गया था इसी कौम इस में में देखे वाट इस दा मीनिंग ऑफ हुमन एटोनोमी ठीक है अनाटोमी सोरी अनाटोमी तो आपके सामने option दिये हुए है राइट अंसर जो निकल कर आ जाएगा अगे हम आते हैं को मल जो अंग है पूछा गया है उसकी सुरक्षा को को मल अंगों को सुरक्षा और को के इसे को हाँ तो वूस जो एक तो उस जो ऐए सिस्टम भी आपका आ जाएगा अब हम आते हैं कोशन नंबर पंदरवे की तरफ कोश्चन नम्बर पंदरवा है आपका यहाँ पर आपके अभी कतन और कारण वाले कुश्चन है अभी कतन हम देख लेते अभी कतन बोला गया कि लखवा ग्रस तो अपने सरीर के अंगों को ला नहीं सकते यह आपको पता ही होगा जिसको लखवा हो जाता ह तो क्या अपने सरीर के अंगह उनको नहीं ही ला पाते तो इस का करण बोला गया है उन्होंने अपने सरीर के अंगों की तागत पैदा करने की ठंता जो है वो खोधी है तो दोनों ही right है और दोनों ही सही एक दूसरे की सही व्याख्या कर रहे है तो right answer आपका निकल कर आ जा आगे हम आते हैं नेक्स्ट इसी को इंग्लिस में में देखे जो गीवन विलो और टू स्टेटमेंट्स गीवन विद एसेशन एंड जो है रिजन तो क्या दिया हुआ है एक पैरलाइज पीपल केंनोट आगे हम आते हैं क्या आर्थ है आपको बताना है आपके सामने ऑप्शन है मन वातावरन विवार या विग्यान तो साई के का मतलब होता है मन ओप्शन जो का है वो राइट अंसर निकल कर आ जाएगा आगे हम आते हैं कोशन नमबर सत्रवे की तरफ कोशन नमबर आपका सत्रवा है इन में से कौन सा सब्द उस डिगरी का वर्णन करते हैं जिस तक समू के सदस से एक समान लग्षन तक पहुंचने के लिए इकाई के रूप में एक साथ आते हैं इन में बोला गया है इन में से कौन सा सब्द उस डिगरी का वर्णन करते हैं जिस तक समू के सदस से एक समान लग्षन तक पहुंचने के लिए इकाई के रूप में एक साथ काम आते हैं तो समू सामन जस से राइट एंसर निकल कर आ जाएगा ठीक है और इंग्लिस मीडियम में इसी को देखे हैं तो यहां पर है विच आप दा फॉल्विंग टंस डिस्क्राइब डिगरी तो वीच दा मेंबर्स ऑप ग्रूप कम तुगेदर एज यूनिट तो रीच अ कोमन गोल ठीक है तो ग्रूप यह आपका जो है राइट अंसर ए वाला आ जाएगा अब हम आत पांचंकरा निकल कर आ जाएगा और वह ए गाट अंसर और निकल कर आ जाएगा अंसर सारे बोड़ी के और नेश डिज जो है राइट अंसर निकल कर आ जाएगा तो यह आपके सभी जो कोशन थे यह आपके एक एक नमबर की कोशन थे आयोग कि आपको यहां तक पता चला होगा कि इस किस तरह के कोशन आप सब पूछे जाएंगे पेपर में अब हम आते हैं सेक्षन बी की तरफ सेक्षन बी जो र प्रोग्राम में सामिल नई खेलो और तेवारों का नाम पूछा गया है यह आपका है कोशन नमबर 19 बार तो खेलो इंडिया जो है सीत कालिन खेल है ठीक है सीत रितू बर्फ इतियादे में खेले जाने वाले खेल जो है जैस होकी आइस स्केटिंग आधी 2020 में शुरू तो यह आप यहाँ पर पॉइंट्स दे सकते हो कौन-कौन से खेल जो है या नई तेवारों के नाम पूछे गए थे इसी को इंगलिस मीडिया में हम देखे नेम दर न्यू स्पोर्स फेस्टिवाल इंकुलिड़ेड इंदा खेलो इंडिया विंटर गेम है ठीक है खेलो इं इंडिया में तो यह हो जाएगा आपका इंगलिस मीडियो में आगे हम देखे योगी किरिया से आप क्या समझते है योगी किरिया क्या है सुधी किरिया भी इसको कहते हैं आप से यह पूछा जा सकता है सुधी किरिया क्या है जिसमें छे किरिया के जरिया मनुष्य के सारे स सुध्धी करण किया जाता है जिसके मादятиं से माना किये में हैं वह सुधार आता है अन्तरिक रूप व्यक्ति की देखिलिक में आए करना चाहिए तो यह आपका योगिग क यह करे येactic इस दो ए कि यहां पर आप यह योग करीऑ रिखे ठीक है योगी करे या तो योगी किरिया जिसे हम सुद्धी किरिया भी कहते हैं इन वीच पर्फिकेशन ऑफ दा हूल हूमेन बोडी इस दन थ्रू शिक्स एक्षंस तीसरा दूसरा पॉइंट है थ्रू इस हूमेन है इंप्रूब्स एन फर्फिकेशन टेक्स प्लेस इंटर्नली इस एक्टिविटी स्वास्त आहार यानि अच्छा खाना उसका सरीर सही नहीं रहेगा तो अच्छा खाना किसी वी व्यक्ति के जीवन सैली के लिए बहुत ज्यादा इंप्रूटेंट है और उसके बिना मनुस्य के आपना सारीरिक के साथ मानसिक विकास भी नहीं कर सकता सवस्त आहर सकारात्मक जीवन सेली के मुखे घटकों में से एक है एक सकारात्मक जीवन सेली का नेत्रेतु करने के लिए सवस्त आहर अवश्रक है यहाँ पे देखेंगे आप ताजा, फलो, सब्जीो, साबत, आनाजो और जो भी कम वसाडेरी उतपाद है उनको सामिल करते हैं स्वस्त अहार में ऐसे अहार स्वस्त अहार में विटामिन की होते हैं पोसक तत्व होते हैं और खनी जो की क्या है मात्रा जादा होती है तो इनको बनाई रखने मदद करते हैं यह ठीक कहा गया है कि खाना एक जरूरत है परन्तु समझदारी से खाना क्या कि यहां पर बोला गया है कि खाना एक जरूरत है परंतु समसधारी से खाना घाता है तो उसके सरेर में लगता है यसां कि आपको कोई वखती बहुत ज़्यादा खाना खा रहा है लेकिन उसके सरेर में यह लगा रहा तो उसको क्या है कि एक ऐसी ओंपने बहुत ज़्यादा चाबार लापर है दीसक करना है यह आपका हेल्थ ली जो डाइट है किस तरह आपको जो है बताया गया जैसा कोशन तो यह आपका इंग्लिस मीडियो में अंसर हो जागा यहां आप देख सकते हैं यहां पर दो दो बार लिगया अंसरी डाइट लाइट लाइट लिए अदेख स्टाइल वी फोल इंक्लोड फ्रेस फ्रों वेगेवल फोल ग्रैंस और लो फोल फैट डिरी प्रोडक्त होगे सचा हेल्थ ली डाइट हेल्प हेल्प मेंटेंड एडिक्यूट अमाउंट्स औव विटामी नेट्रेंस होगे आपके मिनरल्स होगे ठीक है इंदा बोडी तो यह राइट हैंसर निकल कर आजागा आपका कोशन नमबर 21 का इंग्लिस मीडियम में इसी को आगर हम आगे हम द करने के लिए इंपोर्टेंट है ठीक है इसका एक कार रहे है धोनी उत्पन करने के लिए यह जो है यह धोनी की जो है वोकल क्रोड की धोनी उत्पन करने में मदद करता है और रक्त यानि जो है पीज को नियमित करने के लिए यह इनके कार रहे है इसी को इंग्लिस में अग जो है to exchange oxygen and carbon dioxide between air and blood sorry blood यहाँ पर to generate sound to it helps in production the sound of vocal crotch to regulate blood pH like pH आपका आजाएगा तो यह right answer हो जाएगा English medium में 23 पर आते हैं question number यह है आपका question number 23 और यहाँ पर बुला गया है व्रिद्धी और विकास में अंतर इस्वच्ट करना है तो व्रिद्धी कैसी होती है व्रिद्धी का आर्थ क्या होता है आकार होता है भार होता है लंबाई चोड़ाई यह चीज़े होती है अगर व्रिद्धी है तो उसकी एक कोई आकार है ठीक है उसकी लंबाई है उसका और विभार में प्रगति पहले वही बच्चा पांच किलो वजन उठाए करता ता आप दस किलो उठा लेता तो क्या है यह विकास बच्चे का यह में दिखता नहीं है लेकिन यह जो है होता है तो व्रिध्य और विकास में आयोप कि आपको अंतर पता चलाओगा इंगलिस में देखे डिफरेंटिव आपको बताना है वीट्विइन ग्रोथ और डेवलिप्मेंट में तो यहां पर हम देखे ग्रोथि ग्रोथ मिंस इंक्रीजिन साइज वेट लेंध ठीक है एटिसी डिपलफमेंट देविचम को क्वालिट के जो है कॉलिट एक्टिव चैं प्रभावित करते हैं तो अध्यात्मिक विकास प्रकर्ति से लगाव प्रकर्ति के नियमों के अनुसार कारे करना माफी देना माफी मागना सांतीव संतोस के साथ सज्टाचार के साथ रहना सारी सक्षा के दोरा उप्रोग शहीं सकरात्मक प्रभावित होती है प्रकरती से लगा यह दे हिसा अगर हम इंग्लिस में देखें how does the physical education positivity affect spiritual development spiritual development attachment to nature working according to the laws of nature giving progress forgiveness asking for progress progress uh living with peace and satisfaction with manners etc all of the above are positivity affected by physical education तो यह आपका हो जागा question number 24 तो यह आपका paper का हम यहीं तक रहने देते हैं part 1 question number 24 तक आगे के जो question है हम वो part 2 में करेंगे तो यह आपका कुछ इस तरह से pattern रहता है paper का और एक चीज़ में बताते चलूँ आपको कि मेरे पास physical education subject नहीं था बच्चों की काफी जादा demand रहती है तो मुझे कराना पड़ता है या ऐसे pattern paper जो है या किताबें उनकी देखनी पड़ती है तब बनाना पड़ता है तो मुझे physical education के बारे में इतना नहीं पता है जितना आपको भी पता हो क्योंकि मेरे पास physical education 12 में नहीं था इसकी जगए मेरे पास geography था तो physical education आप बच्चे जो है मांग करते जादा तो उनके लिए बनाना पड़ता है कुछ ना कुछ करना ही पड़ता है तो ऐसे में मैंने सोचा आपके लिए कुछ physical education के paper प्रवाइड करवा ही दिया जाए ताकि आप पेपर में यह तो समझपाओगी कि पैटन क्या है और यह सभी questions जरूर है कि यह सभी questions important है भाला ही मेरे को नहीं आता है physical education लेकिन यह जो question लिए जाते हैं यह सभी जो है previous year में आयो में question होते यह आपके pre-board हो गया mid-term हो गया जो भी आपके होते 11 का pre-board नहीं होता है mid-term हो गया और जो previous year के question होते उनसे लिए जाते तो उनकी आने के chance बहुत जादा रहते ठीक है और जो इस समय के इसाब से बहुत जादा important लगते तो उनको लिए जाते तो एक question को आपको जरूर करना तो यह आपका physical education का part 1 था, part 2 का link में आपको description में provide करवा दूगा, वहाँ से आप देख पाएंगे जब में part 2 डाल दूगा, तो उसका link में description में दे दूगा, तो यह था आज का video, वीडियो अच्छे लगा हो तो वीडियो को like करें, share करें अपने दोस्तों में, और अगर अगले वरा exciting video में, जब तक के लिए, जय हिंग, जय भारत, बंदे मातरम,